How to delete Paytm account permanently in 2020। आज के वीडियो में इस मेथड को किस तरीके से अप्लाई करना है 2020 में, यही मैं आपको बताने वाला हूँ। वेल, बेसिकली यहाँ पर पेटीएम में जिस तरीके से अकाउंट क्रिएट करना इजी है, उसी तरीके से अकाउंट को डिलीट करना भी यहाँ पर इजी है, लेकिन दोनों में डिफरेंसेस है। अकाउंट यहाँ पर इंस्टेंटली क्रिएट हो जाता है, लेकिन अकाउंट डिलीट यहाँ पर बहुत ही थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस लग जाता है पेटीएम के अकाउंट को डिलीट करने के लिए। तो यहाँ पर अगर आप अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं अपने Paytm Account का, तो यहाँ पर पहले आप सोच और समझ लीजिए, एक हफ्ता आप सोच लीजिए, because अगर एक बार पेटीएम का अकाउंट यहाँ पर डिलीट हो गया तो फिर फिर से उसको रिकवर कर पाना it's completely impossible. तो यहाँ पर स्टिल अगर आपने डिसाइड कर ही लिया कि आपके Paytm Account को डिलीट करना है, तो फिर इसके बाद यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा मेथड बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको डिलीट का प्रोसीजर कंप्लीट करना है। यहाँ पर लेकिन एक बात मैं आपको क्लियरली मेंशन करता हूँ, पेटीएम का जो अकाउंट है वो यहाँ पर का इंस्टेंटली डिलीट नहीं होगा, यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा। फॉर एग्जांपल आपको यहाँ पे सबसे पहले पेटीएम एप्लीकेशन को ओपन करना है, उसके बाद 24/7 ऑप्शन में जाना है और उसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर प्रोफाइल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा और इसके बाद यहाँ पर आपको इश्यू दिया है, जो भी आपका इश्यू है, लेकिन हमारा जो इश्यू है वो है थर्ड नंबर वाला, I want to close delete my account. तो सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको रीज़न सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको कोई भी फेक रीज़न सिलेक्ट नहीं करना है, जो एक्चुअल रीज़न है टू बी ऑनेस्ट वही आप सिलेक्ट करिए, because आगे आपको इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। Because Paytm India का सब काफ़ी ज़्यादा सिक्योर एप्लीकेशन है, तो इसमें आपको कोई भी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन फिलअप नहीं करना है। अब उसके बाद जो भी आपने रीज़न सिलेक्ट कर लिया, फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी बताया गया है कि अपने Paytm Account को डिलीट करने से पहले के लिए आपको क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में फिट होना पड़ेगा। सबसे पहला तो यह है कि आपके Paytm Account या वॉलेट में जीरो अकाउंट बैलेंस होना चाहिए। सेकंड, आपके पेटीएम के अगर पेटीएम में अगर आपने कोई अकाउंट आपने सेव करके कोई अमाउंट आपने सेव करके रखा है वॉलेट के अलावा, तो उसको आपको इंस्टेंटली वो ज़ीरो होना चाहिए, उसमें थोड़ा भी अमाउंट यहाँ पे स्टोर नहीं होना चाहिए। अब उसके बाद ये पूरा डिस्क्रिप्शन आपको रीड करना है, थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस है, और लेकिन सबसे मेन हमारे लिए जो इन्फॉर्मेशन है वो है ये वाला। तो यहाँ पे आपको सिंपली बताया गया है कि अगर आपको Paytm Account को डिलीट करना है तो आपको यहाँ पे किस तरह का प्रोसेस कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर आपको पहले रीड कर लेना है।
तो यहाँ पे आपको रीड करने की ज़रूरत नहीं तो भी मैं आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप डिस्क्राइब करता हूँ। तो फर्स्ट तो ये है कि अगर आपको पेटीएम का अकाउंट डिलीट करना है तो आपको डाउन साइड में एक मैसेज अस का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है और वहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है I want to close my account. Then उसके बाद वो जो मैसेज है वो पेटीएम के टीम के पास जाएगा और पेटीएम की टीम आपको एक बार कॉल करेगी वेरिफिकेशन के लिए और आपसे रीज़न पूछेगी कि क्यों आप अपना पेटीएम का अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं। तो उसके बाद आ, वो आपको पूरी फॉर्मेलिटीज़ बताएगी और फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करने के बाद आपको सिंपली पेटीएम की तरफ से एक लिंक आएगा। वो लिंक आप में आपको सिंपली क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपका पेटीएम का अकाउंट परमानेंट डिलीट हो जाएगा। तो सिंपली आपको सबसे पहले मैसेज एस के ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर पुट कर देना है जो आपने पेटीएम रजिस्ट्रेशन के टाइम पे यूज़ किया था। अब उसके बाद यहाँ पर आपको एक डॉक्यूमेंटेशन भी आ, का उसका फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा एक सिक्योरिटी बेसिस के लिए। तो बेटर है कि आप अपने डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट आप यहाँ पे अपलोड करिए, बेटर होगा। और उसके बाद फॉर एग्जांपल अगर आपके पेटीएम में कोई अमाउंट है तो उसको आपको ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर सिंपली टाइप कर देना है जिस अकाउंट में भी आप इसको ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो ये account number, branch code, IFSC code वो आपको सिंपली यहाँ पे टाइप कर देना है और इसके बाद एक प्रोफाइल फ़ोटो अपना अपलोड करना है जो कि आ, कुछ भी हो सकता है, जो भी आपको अपलोड करना है एक सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए कि ये एक्टिविटी आप ही कर रहे हो। और उसके बाद यहाँ पर सिंपली चेक मार्क कर देना है। चेक मार्क करने के बाद अगर आपको कुछ मेंशन करना है वो आप मेंशन कर सकते हैं, ऑप्शनल है, अदरवाइज उसके बाद डायरेक्टली सबमिट डिटेल्स पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे देन इसका ये आप उसके बाद आपका ये रिक्वेस्ट पेटीएम की टीम के पास जाएगा। पेटीएम की टीम आपको कॉल करेगी और उसके बाद कंफर्मेशन के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक करके आप अपने पेटीएम के अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। अगर मैं आपको ओवरऑल कहूँ तो यहाँ पर ऑलमोस्ट आपका वन वीक जाएगा या तो max to max two weeks, two weeks आपका यहाँ पे मैक्स टू मैक्स जाएगा अपने Paytm Account को डिलीट करने के लिए, बिकॉज ये प्रोसेस इंस्टेंटली नहीं होता है। पेटीएम काफ़ी ज़्यादा सिक्योर है यूज़र्स के प्राइवेसी के बेसिस पे। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट आपका दो वीक जाएगा आपके Paytm Account को डिलीट करने के लिए। तो बस इसी तरीके से आपको इस मेथड को अप्लाई करना है और 2020 में अपने Paytm Account को इस मेथड की हेल्प से सिंपली डिलीट कर देना है। अगर आप फिर भी नहीं समझे, थोड़ा आपको कन्फ्यूज़न है, तो एक बार आप मुझे कमेंट में बताइए, मैं फिर इसके लिए आपको with live proof step by step क्या मैसेज आता है, क्या लोग रिप्लाई करते हैं, तो वो पूरा डिटेल मैं आपको विथ लिंक प्रोवाइड करूँगा। तो ये फर्स्ट टाइम था तो मुझे लगा इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने आपको ट्रायल के बेसिस पे आपको पूरा डिटेल में बताया है। अगर नहीं समझे तो प्लीज़ कमेंट में बताइए, मैं आपको एक और वीडियोस के रिलेटेड अपडेट करूँगा जिसमें मैं आपको विद प्रूफ पूरा डिटेल बताऊँगा। So thank you, have a good day.